नमस्कार, मैं Dr.Swati S.Mishra आज फिर से एक वीडियो के साथ आप लोगों के सामने आई हूँ। ये जो वीडियो है वो है रिसर्च क्राइटेरिया से रिलेटेड। देखिए इधर आ, मैं कुछ sociology के टॉपिक, जो प्योर sociology के टॉपिक हैं उसको थोड़ा सा मैं आ, दरकिनार करते हुए मैं research methodology के कुछ टॉपिक्स को लेके आई हूँ, क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर्स के ये डिमांड थे कि मैम research methodology के कुछ चीज़ों को आप बताइए। और research methodology तो हम सब जगह पढ़ते हैं। और दूसरी चीज़ की जैसे एमए में बहुत सारे डिसर्टेशन के पेपर होते हैं, फिर हमारे कुछ कई सब्सक्राइबर रिसर्च कर रहे हैं या फिर वो कहीं पर एज अ फैकल्टी काम कर रहे हैं, तो हमारी ये मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम किस तरह से अपने जो रिसर्च को किए गए काम हैं उनको हम पब्लिश कराएँ। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको research paper कैसे पब्लिश कराए उस पर बात किया था मैंने अपने पिछले वीडियो में। और इस वीडियो में मैं एक जो research paper, एक अच्छे research paper में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, मतलब रिसर्च क्राइटेरिया क्या-क्या होना चाहिए एंड क्या-क्या उसमें कंटेंट होने चाहिए, मैं आज इस पे बात करूंगी कि एक गुड research paper में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए। uh, आप जैसे कई सारे स्टूडेंट्स को ये क्लियर नहीं है कि research paper में क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या पॉइंट होगा तो मेरा research paper एक एक्सीलेंट research paper के रूप में, एक authentic research paper के रूप में माना जाएगा और फिर एक अच्छे journals में पब्लिश भी होगा। तो आज मैं इसी पे बात करने जा रही हूँ। मैं Dr.Swati S.Mishra, मैं Assistant Professor हूँ Banaras Hindu University BHU का एक बहुत रेनाउंड कॉलेज है Arya Mahila PG College, और आप सभी के ब्लेसिंग से हमारे कॉलेज को इस बार ए ग्रेड मिला है नैक में। अभी अभी हमारे यहाँ अप्रैल में नैक की टीम विजिट करके गई थी, तो उसमें हम लोगों ने ए ग्रेड पाया है, जिसकी वजह से पूरे मार्च वीडियोस नहीं आए थे, कुछ मेरे हेल्थ इश्यूज को लेकर के और कुछ कॉलेज में नैक की प्रिपरेशन करनी थी, तो बहुत सारी और रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो thank you to all of you. चलिए आज ये वीडियो हम शुरू करते हैं। प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करते चलिएगा चैनल को। ये है आज का हमारा टॉपिक रिसर्च क्राइटेरिया और what should a good research paper contain. Okay, an authentic paper is generally composed of following criteria. जो एक अच्छा पेपर होता है, एक ऑथेंटिक पेपर जो होता है, उसमें ये ये चीजें होनी चाहिए। क्या क्या? कुल 11 पॉइंट पे बात होगी। First of all necessity of research, अभी मैं एक एक पॉइंट को डिस्कस करूंगी। सेकंड कि what is the significance of your research, third relevance of your research, fourth clarity of research, fifth relation to literature, जो लिटरेचर रिव्यू है उसके साथ क्या रिलेशन है, रेफरेंस ऑफ रिसर्च, फिर है मेथोडोलॉजी ऑफ रिसर्च, Critical qualities, data analysis, clarity of conclusion and the quality of communication. Okay, ये 11 पॉइंट है जो research paper में होना ही होना चाहिए। अभी मैं सिर्फ पढ़ ली तो आपको अभी क्लियर नहीं हुआ कि क्या क्या क्या। अब हम लोग चलते हैं एक एक पॉइंट की तरफ कि क्या है। जैसे पहला है हमारा नेसेसिटी ऑफ रिसर्च, ठीक है, कि आखिर हमारे रिसर्च की क्या आवश्यकता है, क्या जरूरत है, क्या नेसेसिटी है, हम क्यों कर रहे हैं रिसर्च। तो अगर इन दोनों में ये जो दो ऑप्शन है, अगर इसमें आपका आंसर यस आता है, दैट मीन्स कि your research paper is authentic. Okay, first है कि should the area be addressed because it has been neglected. क्या आपने उस एरिया का चुनाव किया है जो कई वर्षों से नेग्लेक्ट था समाज से? जैसे कि मान लीजिए कि आप अगर किसी फील्ड में रिसर्च करने जा रहे हैं तो आपको वो नेग्लेक्ट एरिया को आपको फाइंड आउट करना होगा। अब आपको लगेगा कि मैं मैडम ऐसे नेग्लेक्ट एरिया तो नहीं होता है, होता है। आपको मैं बताऊंगी आप कैसे नेग्लेक्टेड एरिया को फाइंड आउट करेंगे, तो आप रिसर्च गैप से समझेंगे, आगे इस पे बात होती है। सेकंड है would the area fill a gap in current scientific knowledge, कि क्या आप वो रिसर्च करने जा रहे हैं जो आज के वैज्ञानिक ज्ञान में, साइंटिफिक नॉलेज में कुछ भी अपना कंट्रीब्यूट कर रहा है। अगर आपका रिसर्च कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है तो प्लीज छोड़ दीजिए, कोई मतलब नहीं है। आपका रिसर्च जो है वो कुछ कंट्रीब्यूट होना चाहिए समाज में। जो research paper है, research paper तो तब आएगा ना जब आप रिसर्च करेंगे, तो कहीं ना कहीं से रिसर्च में भी ये चीजें आनी चाहिए। तो ये पॉइंट है। ओके, तो what is the necessity of your research, it be totally depend upon the neglected area that you chose for the your, uh, research work and the gap, and you find out the gap which contributes some scientific knowledge in the present era. Okay, आपको इस चीज पे ध्यान देना होगा। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आगे बढ़ते हैं कि what is the significance of research. हमें ये भी ध्यान देना होगा कि आखिर सिग्निफिकेंस क्या है रिसर्च का। If your answer is yes, ये सारे पॉइंट्स मैंने बनाए हैं, अगर आपका आंसर यस आता है, like does your paper advance understanding, क्या आपका जो पेपर है वो कुछ एडवांस अंडरस्टैंडिंग की तरफ जा रहा है। एडवांस अंडरस्टैंडिंग मतलब कि कॉमन अंडरस्टैंडिंग ना हो, ठीक है, वो एडवांस स्टैंडिंग हो, मतलब कि लाइक अगर मान लीजिए आप वाटर डिप्लीशन पे काम करने जा रहे हैं या क्लाइमेट चेंज पे आप काम करने जा रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है, उसके पीछे what are the social consequences, उसके सामाजिक जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं क्या हैं, ये सारे पे आप, तो आपको एक जनरल अंडरस्टैंडिंग नहीं क्रिएट करना है। जनरल अंडरस्टैंडिंग तो बिना रिसर्च किए ही क्रिएट रहता है ना। आप कॉमन व्यक्ति से भी पूछेंगे कि पानी क्षरण का क्या कारण है तो वो एक कॉमन सा आंसर दे देगा, है ना। वाटर डिप्लीशन का क्या रीजन है तो वो सिंपल सा एक आंसर दे देगा। बट अगर आप उससे, आप अपने रिसर्च को करके कुछ एडवांस अंडरस्टैंडिंग क्रिएट किए हैं, दैट मीन्स कि आपके Research paper में दमखम है भाई, ऐसा होना चाहिए। Okay, does your paper make a useful contribution? क्या आपका पेपर जो है वो आगे चल करके कुछ यूजफुल कंट्रीब्यूशन कर रहा है, मतलब सोसाइटी में कुछ ऐसा कंट्रीब्यूट कर दे रहा है जिससे कि कुछ चीजें बदल जा रही हैं, तो समझिए कि ये एक ऑथेंटिक Research paper है। पिछले वीडियो में मैंने ये बताया था ना कि आपको किस तरह से आगे बढ़ना है। इसके लिए क्या है कि आप जिस पर्टिकुलर जर्नल में पब्लिश कराने जा रहे हैं उस पर्टिकुलर जर्नल के आपको पहले कुछ Research paper पढ़ ले, लेने होंगे, एटलीस्ट फाइव टू टेन Research paper आपको पढ़ लेने होंगे, तभी आप समझ पाएंगे चीज़ों को। आपने वो पढ़ रखा है, आपने लिटरेचर रिव्यूज पूरे पढ़ रखे हैं। जैसे आप किसी टॉपिक पे काम करने जा रहे हैं तो उससे पहले जो और काम हो चुके हैं that is called review of literature. तो आपको रिव्यू ऑफ लिटरेचर पे आप अपना काम कर चुके हैं पूरा पूरा, ठीक है। नाउ आप अब इजी है कि आप जब अपना एडवांस अंडरस्टैंडिंग बना रहे हैं तो आपका जो पेपर है वो कुछ यूजफुल कंट्रीब्यूशन तो भाई होना ही होना चाहिए। ऐसे नहीं बेवजह हवा में बातें नहीं होना चाहिए। आपने रिसर्च किया, उस पर पेपर लिखा और वो पेपर आगे चल करके कुछ यूजफुल कंट्रीब्यूशन भाई कर रहा, करना ही चाहिए उसको। नेक्स्ट है, are your finding original? That is the most important thing कि आपने जो स्टडी किया, आपने जो रिसर्च किया, आपने उसके बाद जो फाइंडिंग्स लाई, क्या वो ओरिजिनल है या फिर किसी से लिया दिया है? ऐसा तो नहीं होगा ना आपने किसी से लिया, किसी से चुरा लिया, ऐसे नहीं है, ठीक है। जो फाइंडिंग्स होनी चाहिए that is your original findings. Next है, are your research help in solving various operational and planning problems of business and industry? क्या आपका रिसर्च आगे चल करके किसी इंडस्ट्रीज को हेल्प करेगा, किसी बिजनेस प्लानिंग को हेल्प करेगा? लाइक कि आपका रिसर्च जो है वो पॉलिसी मेकिंग में काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट उन्हीं रिसर्च को आगे देता है जब वो पॉलिसी मेकिंग में हेल्प करे। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपके रिसर्च की जो फाइंडिंग्स है ना वो पॉलिसी मेकिंग में होनी ही होनी चाहिए, तो उसका इंपॉर्टेंस है। Your research should be equally important for social scientists in studying social relationship and in seeking answer to various social problem. It gives intellectual satisfaction of knowing things for the sake of knowledge. Okay, समझ में आया कि किस तरह से आपका जो Research paper है वो इंपॉर्टेंस रखेगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, that is the third point, relevance of research. If your answer is one of them, first, is your paper fulfil the interest area of that particular journal? जैसे आप जिस जर्नल में भेज रहे हैं अपना रिसर्च, वो मैंने पहले ही बताया था कि आपको क्या करना है। तो जिस जर्नल में आप अपना research paper भेज रहे हैं, क्या उसका जो इंटरेस्टिंग एरिया है उसको आपका research paper फुलफिल कर रहा है? लाइक कि अगर आप जेंडर स्टडीज में इन्वायरमेंटल इशू का पेपर भेज देंगे तो भैया छपेगा कहाँ से, छपेगा नेवर। तो आपको आपके जर्नल के अकॉर्डिंग काम करना भी तो है, या आप जो काम किए हैं उसके अकॉर्डिंग जर्नल की तलाश तो करनी है ना, कि आप अगर इन्वायरमेंटल इश्यूज पे काम किए हैं और उसको अर्बन स्टडीज वाले को भेज दे रहे हैं, नहीं छपेगा। यस, मल्टी डिसिप्लिनरी जर्नल्स होते हैं, पर ज़्यादातर वो हमें प्रिडेटरी जर्नल्स में मिलते हैं। जो ओरिजिनल जर्नल्स हैं वो आपके स्पेसिफाइड एरिया के अकॉर्डिंग्स हैं, ठीक है। तो आप समझ गए इस चीज़ को। Is your title of paper is relevant to the publication? क्या जो आपका टाइटल ऑफ पेपर है ना, देखिए हम लोग बहुत टाइटल, जो पेपर की टाइटल होती है उसको बहुत यो ही ले लेते हैं ना, यो मतलब हल्के में ही ले लेते हैं, पर आपका जो टाइटल ऑफ पेपर है वो पब्लिकेशन के लायक है या नहीं है, उस चीज पे भी आपको ध्यान रखना होगा। आगे चलते हैं next point, clarity of research, कि आपका रिसर्च जो है वो कितना क्लियर है। जैसे is your topic is clearly mentioned, क्या आपका टॉपिक क्लियरली मेंशन्ड है? कई जगहों पे टॉपिक जो होता है ना वो क्लियरली मेंशन्ड नहीं होता है। क्या होता है, आधा अधूरा टॉपिक होता है। लाइक कि अगर हम एडोलेसेंट पे काम करने जा रहे हैं या आप इन्वायरमेंटल इश्यूज पे काम करने जा रहे हैं तो उस टॉपिक पे पूरा पूरा कंप्लीट लिखा होना चाहिए, जिसमें कि क्लियर होना चाहिए कि आपका सैंपल एरिया भी क्या है, वो, अ, क्लियर टॉपिक होना चाहिए, आधा अधूरा टॉपिक नहीं बनाइएगा, ठीक है। पूरा पूरा क्लियर टॉपिक होना चाहिए। आगे चल के मैं और वीडियोस बनाऊंगी तो फॉर्मेट ऑफ पेपर जब मैं बनाऊंगी तो उसमें भी वो सारी चीज़ें दे-, अ, डालूंगी, इसलिए मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल नहीं डाला है। Next, does your paper follow through by addressing this topic? क्या आपके पेपर में कॉन्जेंटली एंड कंसिस्टेंटली दो शब्द है, ठीक है, दो शब्द है, कॉजेंटली एंड कंसिस्टेंटली, ये दो चीजें नजर आ रही हैं। कोजेंटली मीन्स क्या होता है कि definition of cogent is something that is convincing और बिलीवेबल। जैसा आपका जो, अ, फैक्ट निकल के आए वो बिलीवेबल फैक्ट हो। जैसे एक एग्जाम्पल है कि क्लाइमेट, मैंने शायद एक लाइन मिस, मिस कर दी है कि climate change is due to the human interference, ठीक है। एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसके पीछे इंसान का एक बहुत बड़ा फैक्टर है। तो ये क्या है, ये कन्विंसिंग है ना, यस सभी मान रहे हैं कि हाँ ऐसा है, ये बिलीवेबल है।
आप कुछ का कुछ तर्क दे देंगे जिसका कोई कोरिलेशन नहीं है तो वो बिलीवेबल नहीं है ना। अब आप कह दिए कि क्लाइमेट चेंज के लिए इंसानों से ज्यादा तो जानवर जो एनिमल्स हैं वो रिस्पॉन्सिबल है या प्लांट रिस्पॉन्सिबल है, ये बिलीवेबल है? नेवर, नहीं है ना। तो आपको इस तरह से चीजें कनेक्ट करके देनी होंगी। एंड नेक्स्ट, कंसिस्टेंटली, मतलब makes reading easier for the reader because obstacles that would make that task more difficult are removed. क्या जो मैटर है आपका, जो आपने अपने research paper में लिखा है, वो क्या होना चाहिए? इजीली रीडिंग, रीडेबल होना चाहिए, मतलब वो आसानी से पढ़ा जा सके, क्योंकि जिस व्यक्ति ने काम किया है research paper पे, जैसे आपने अगर अपने research paper पे काम किया है तो रीडिंग टाइम में इजीली समझ में आए, जो कठिन चीज़ें हैं, जो आम इंसान को समझ में ना आने वाली चीज़ें हैं, उनको रिमूव कर दिया जाता है, ठीक है। तो make reading easier for the reader, जो लोग पढ़ने वाले हैं उस research paper को, उसको भी आपकी बात समझ में आ जाए, वेदर दे आर academician और दे आर कॉमन पीपल, कोई भी हो सकते हैं, तो वो आपकी भाषा को समझे, ऐसी चीजें लिखी होनी चाहिए। एकदम हाई फाई ना लिख दो कि कोई भैया समझ ही नहीं पा रहा है। तो ऐसे research paper पे आपको काम करने की जरूरत है। ओके, आगे नेक्स्ट चलते हैं रिलेशन टू लिटरेचर। लिटरेचर से क्या रिलेशन है? लाइक कि अगर आप वुमेन स्टेटस पे मान लीजिए काम कर रहे हैं और विमेन स्टेटस पे आप लिटरेचर रिव्यू कुछ कुछ और डाल दिए उसमें। लिटरेचर रिव्यू मैंने बताया ना क्या होता है, लिटरेचर रिव्यू बताया है कि जिस टॉपिक पे आप काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड जो पहले काम हो चुके हैं उसको आपको खोज करके तलाशना है, ताकि आप रिसर्च गैप्स आइडेंटिफाई कर सके। क्योंकि पहले के लोगों ने जो काम किया आप सेम उसी पे तो काम करेंगे नहीं, आप क्या करेंगे कि आप पहले पूरा लिटरेचर रिव्यू पढ़ेंगे और फिर आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या बाकी लोगों ने मिस कर दिया और अब उसी काम को मैं करूंगा, ठीक है, उसी काम को जब मैं करूंगा दैट इज योर रिसर्च गैप। तो रिसर्च गैप करने के लिए क्या होगा कि आप लिटरेचर रिव्यू की तरफ जाएंगे, तो आपका जो कंटेंट होगा उसी तरह का लिटरेचर रिव्यू भी होगा, जैसा research paper में टॉपिक्स होगा उसी तरह का रिसर्च रिव्यू ऑफ लिटरेचर होगा। Like does your paper show an adequate understanding of the current literature in the field, क्या जो आपका पेपर है वो करंट लिटरेचर को फॉलो कर रहा है? Does your paper connect with the literature in a way which might be useful for the development of our understanding in the area it address? ठीक है, उसी एरिया में आपका लिटरेचर रिव्यू होना चाहिए जिस पे आप काम करने जा रहे हैं, जिस पे आप काम नहीं करने जा रहे हैं उसका प्लीज लिटरेचर रिव्यू मत डालिए कि मुझे 50 लिटरेचर रिव्यू लिखना ही है पेपर में तो उल जलूल भरे जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, रेफरेंस ऑफ रिसर्च, कि आपके रिसर्च का reference. If your answer is yes, does your paper use theory in meaningful way?
क्या आपने जिस, आपको जिस पे काम कर रहे हैं उससे रिलेटेड जो आपने थ्योरी यूज की है क्या वो मीनिंगफुल तरीके की है। Does your paper develop theoretical concept in such a way to make generalized? क्या आपने कुछ ऐसी थ्योरी डेवलप की है अपने Research paper में जिसको कि हम सभी जगह जनरलाइज करें, मतलब जब सभी जगह फॉलो करें, ऐसा नहीं कि सिर्फ आप पर्टिकुलर एक ही क्षेत्र पे आप उसको जनरलाइज करें, बाकी जगह पे उसका कोई मतलब नहीं है। जितनी ज़्यादा जनरलाइज थ्योरी होगी आपकी उतना ही बेस्ट आपका Research paper माना जाएगा। And does your paper apply theory to practice? क्या आपने जो थ्योरी अप्लाई की है क्या उसको हम रेगुलर प्रैक्टिस में ला सकते हैं? ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। ओके, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है मेथोडोलॉजी ऑफ रिसर्च। आपने जो मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल किया अपने रिसर्च में वो बहुत जरूरी है। जैसे कि has your research paper is well designed, क्या आपका Research paper अच्छे से डिजाइंड है, वेल डिजाइंड है आपका Research paper? वेल डिजाइन का मतलब कि आपने सारे मेथोडोलॉजी को इस्तेमाल किया है, सारे मेथड्स। अब पूरा पूरा बात तो मेथोडोलॉजी पे नहीं हो सकता है, बहुत सारे तरीके होते हैं ना, अलग-अलग टेक्निक्स होते हैं सैंपल कलेक्शन के, तो ये सारे मेथोडोलॉजी होते हैं। पूरा मेथोडोलॉजी का तो अलग से पूरा लेक्चर ही है, बहुत लंबा चौड़ा। तो has your research paper is well designed, या does the paper show adequate use of evidences और other intellectual raw materials in its support? क्या आपने जो मेथोडोलॉजी यूज की है वो आपके रिसर्च को सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, आपको वैसे देखना होगा। ओके, समझ में आ गया ये पॉइंट। अब नेक्स्ट है डेटा एनालिसिस, योर आंसर। अब डेटा एनालिसिस, अब आप फील्ड में गए, सारे चीजों को आपने कलेक्ट करके लाया, ठीक है, सारी चीजों को आपने कलेक्ट कर लिया, सारे डेटा को कलेक्ट कर लिया। अरे उस डेटा को अब एनालाइज भी तो करना है। अब आप रॉ डेटा ला करके रख दिए अपने Research paper में तो उससे काम नहीं बनेगा। ओके, आपको अपने डेटा को एनालाइज करना होगा और एनालाइज करने के लिए बहुत सारे टेक्निक हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं, जैसे एस पी एस एस सॉफ्टवेयर हम, अ, यूज़ करते हैं सोशल साइंसेज में, बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होता है। उसी तरह के बहुत सारे सॉफ्टवेयर में है, सॉफ्टवेयर जिसमें आप अपने डेटा एंट्री करेंगे और जब उसको फिर वन क्लिक पे वो सारी एनालिसिस होती है और फिर उसके बाद से उसको लिखना पड़ता है, उसको डील करना पड़ता है। तो can you correctly use data analysis technique, can you make right interpretation from the data collected, have your data fulfil the objectives of your paper. ये सारी चीज को आपको ध्यान देना होगा। अगर आप इन सारी चीजों को ध्यान दे रहे हैं ना एक एक स्टेप वाइज स्टेप, तो आप बहुत अच्छा पेपर लिख लेंगे और बहुत अच्छी जगह वो पब्लिश भी हो जाएगा। नेक्स्ट है क्लैरिटी ऑफ कंक्लूजन, जो कंक्लूजन आप फाइंड आउट कर रहे हैं लास्ट में, कंक्लूजन, सजेशंस, ये दो दो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो are the conclusion clearly stated, क्या आपने जो कंक्लूजन दिया है वो एकदम साफ साफ लिखा है? Do the conclusion related to other elements of the paper, क्या जो आपका कंक्लूजन है वो पेपर के अन्य हिस्सों से जुड़ा हुआ है? पेपर का अन्य हिस्सा मतलब कि थ्योरी, डेटा, क्या इन सबसे आपका कंक्लूजन कनेक्टेड है? पता चला भाई पेपर में काम कुछ हुआ और कंक्लूजन कुछ लिख दिए, होते हैं, ऐसा काम होता है, तो इसको आपको ध्यान देने की जरूरत है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं क्रिटिकल क्वालिटीज। जैसे आपके पेपर में क्या चीज होना चाहिए, पेपर शो प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस, मतलब आप ऐसा मत कंक्लूजन दे दीजिए, ऐसा मत सजेशन दे दीजिए कि जिसका प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस हो ही ना, जो मतलब प्रैक्टिकल लेवल पे हम उसको इम्प्लीमेंट कर ही ना पाए, ऐसा काम मत करिएगा, ठीक है। मतलब काम वही होना चाहिए ना जो प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस करे। अब हम कह दिए कि चाँद से तोड़ करके हम चीजों को ले आएँगे, एक है ना गाना, आओ तुझे चाँद पे ले जाएँ, ये ये क्या है, प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन है, हम चाँद पे इजीली ले जा पाएँगे। आज भी इतना टेक्नोलॉजी के आ, आ, वो रिच होने पे भी एक कॉमन क्या, एक बहुत रईस इंसान के भी आ, नहीं है कि वो चाँद पे घूम के आएगा इजीली, ठीक है, आगे पता नहीं क्या होगा। तो प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशंस होना चाहिए। Paper show a critical self-awareness of the author's own perspective and interest. Okay, next है quality of communication. Quality of communication का मतलब कि आपका पेपर सभी के लिए हो, ऐसा नहीं कि मैं लिखूं और प्रोफेसर फलाने फलाने ही समझे, बाकी लोग के तो भेजे में ही नहीं समझ में आए। ऐसे पेपर का क्या मतलब, कुछ नहीं ना, सबके लिए कंसिस्टेंटली वाला पॉइंट याद रखिए जो अभी मैंने पहले बताया। मतलब कि पेपर एकेडमिशियन भी समझे, टर्शरी स्टूडेंट भी समझे, मतलब जो आपका प्राइमरी स्टूडेंट नहीं, सेकेंडरी स्टूडेंट नहीं, टर्शरी स्टूडेंट भी दूर जो है, जिसको आपको सब्जेक्ट से बहुत ज्यादा लेना देना नहीं है, वो भी आपकी बात को समझ जाए, और जो प्रोफेशनल रीडर्स हैं वो भी आपकी बात को समझ जाए, ऐसा कुछ लिखिए। ओके, और स्टैंडर्ड में आपकी राइटिंग, मतलब जो राइटिंग फ्लो, राइटिंग मतलब ये राइटिंग नहीं जो मैंने लिखा है, राइटिंग मतलब फ्लो जो होता है पेपर का वो कर परफेक्ट होना चाहिए। स्पेलिंग एरर तो बिल्कुल नहीं, एंड ग्रामर भी बिल्कुल नहीं। तो ग्रामर चेक करने के लिए ग्रामरली ऐप आता है, बहुत आप लोग भी यूज करते होंगे, तो उन सब का इस्तेमाल करके आप अपने पेपर को चेक कर सकते हैं, ठीक है। जैसे आपका पेपर कंप्लीट हुआ, उन सारे ऐप का इस्तेमाल, सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हुए ग्रामरली का, उसमें अपने पेपर के कंटेंट को डालते चलेंगे, वो हाईलाइट करते चलेगा कि आपका पेपर कहाँ पर गड़बड़ है, मतलब ग्रामर कहाँ है। उसी तरह जब आपका पेपर कंप्लीट हो जाएगा तो आप अपने प्लेजरिज्म को चेक कर सकते हैं, खुद से चेक करते हैं, वो एक एक पैराग्राफ उठाता है और एकदम कायदे से हाईलाइट करके दे देता है, तो आप प्लेजरिज्म चेक करके उसकी चीज़ों को बदल सकते हैं। फ्लो का थोड़ा जैसे जैसे आप जितने पेपर लिखते चलेंगे आपका फ्लो बनते चलेगा। तो कंक्लूजन में क्या है, क्राइटेरिया क्या है रिसर्च पेपर का, कि अगर आपने ये सारे पॉइंट जो 11 पॉइंट के अंदर मैंने बहुत सारे सब पॉइंट बता, बताए हैं, अगर सब यस है, ठीक है, सारी चीजें यस होनी चाहिए, सब यस है, दैट मीन्स कि your paper is totally authentic and your paper have the ability to publish anywhere. Anywhere means कि उस जर्नल में जिसमें आप चाहते हैं। Okay, all the best. Your paper must provide important critical and analytical insight that contribute something new to the field of higher education. आपके, आपके में वो पावर होनी चाहिए, आपके पेपर में वो पावर होनी चाहिए कि आप, अ, कुछ क्रिटिकल थिंकिंग दे या हायर एजुकेशन की फील्ड में आपका बहुत बड़ा योगदान हो। ठीक है, ये रिसोर्स है, सोर्सेज है जिसको मैंने फॉलो किया है। ये आ, इस बुक को मैं आजकल पढ़ रही हूँ, आ, इससे मैंने ये सारी चीज़ें ली हैं क्योंकि बहुत अच्छा लगा मुझे इनकी, आ, इनकी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई। तो आप इस तरह से, आ, तो आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा कि अगर सारे पॉइंट जितने भी 11 पॉइंट्स हैं सारे अगर यस हैं, सारे पॉइंट्स को आप फुलफिल कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपका पेपर पब्लिश होगा। तो लग जाइए। अभी बीए वालों को तो मैं नहीं कहूँगी, बट एमए जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर एमए फाइनल ईयर के भी हैं, तो एमए फाइनल ईयर से ही कोशिश करिए विथ योर टीचर्स। अगर आपके कोई टीचर हैं, आप देखिए कि वो बहुत काम करने के उत्सुक हैं या नहीं है, तो आप उनसे रिक्वेस्ट करिए कि मैं आपके साथ कुछ काम करना चाहता हूँ, आप, आप ही सारी मेहनत करिए और उनके साथ मिल करके आप, वो आपको सुपरवाइज करेंगे और आप उनके साथ मिल करके मे बी एम ए क्लियर होते होते आपका एक पेपर पब्लिश हो जाए। तो बहुत क्रॉस द फिंगर, बहुत बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाएगा ना कि आप एमए करते करते अपना पेपर पब्लिश कर लिए। ठीक है, तो चलिए ऑल द बेस्ट, इस पे लगे रहिए। मैं इसके आगे कुछ और भी इम्पोर्टेंट ऐसी चीज़ें शेयर करूंगी आप लोगों से। Till then take care, bye bye. अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। बाय।